जी हाँ दोस्तों आपने जैसे की देखा थबनेल में कि इसराइल ने करोना वाइरस की वैक्सीन बनाने का दावा किया है क्या ही यह माजरा चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में महामारी बन चुके करोना वाइरस ने पूरी दुनिया में कहर बरपा रखा है विश्वे स्वस्ते संगठन डबली एचर ने नोवल करोना वाइरस को महामारी गोशित किया है इस महामारी से कई लोगों की जान जा चुकी है तो वहीं कई लोग इस वाइरस के चपीट में आने के बाद अभी बी जूज रहें इस ड़र के बीच लोगों के लिए करोना वाइरस को लेकर एक राहत देने वाली खबर सामने आ रही है करोना वाइरस की दहशत के बीच एक देश ने दावा किया है कि उसने करोना वाइरस जैसी जान लेगा विमारी के लिए वैक्सिन इचात कर लिये यही नहीं कहा जा रहा है कि जल्द ही इस वैक्सिन टीके की खेट सभी संभवित देशों को भेज दी जाएगी बताया जा रहा है कि इसराइल के इस्टिट फॉर बायोलोजिकल रिसेर्च के वैग्यानिकों ने इस खतरनाग विमारी का तोड निकाल लिया है इस्टिट ओफ वैग्यानिकों ने दावा किया है कि करोना वाइरस कोविड नाइंटीन के टीके बनाए जा चुके हैं और उन्हें जल्द ही अधिकारिक मानेता भी मिल जाएगी वहीं इसराइल के रक्षा मंतरी ने फटाली बैनिट का कहना है कि हमारे वैग्यानिकों ने करोना वाइरस के उपर शूद करके वाइरस के नेचर को समझा साथ ही करोना वाइरस के जैविक तंत्र बायलोजिकल सिस्टम के बारे में भी बारीकी से अधिन कर उसकी पहचान करने में सफलता हासिल की है इसराइल के रक्षा मंतराले ने स्थानिय न्यूज पेपर हायत सर्स को बताया कि करोना वाइरस के प्रती रोधक को विक्सित करने में वक्त लगा लेकिन जल्दी इसके इस्तिमाल की सफलता मिल सकती है उनका कहना है कि संस्थान में 50 से अधित अनुhuवी विज्ञानिक वाइरस के वैक्सिन बनाने के कार्णिय में लगे हुए है उनका कहना है कि करोना वाइरस वैक्सीन खोजने या परिक्षन किट खोजने के लिए वियस्थित कार्य योजना के अनुसार किया जाएगा एक रिपोर्ट में कहा गया है कि करोना वाइरस के विकास प्रक्रिया को परिक्षन और प्रियोगों की एक शंकला की अवर्शक्ता होती है जो टीगा करन के ब्रभावित और सुरक्षित होने में मदद करता है जानकारी के मताबिक करोना वायरस की वैक्सीन बनाने के लिए कई तरह के प्रिक्षन की प्रक्रिया से गुजरना पड़ा इसमें पहले जानवरों को फिर उसके बाद इंसानों के उपर नई दवाई का प्रियोग किया गया इस दोरान वैक्सीन के एफेक्ट और साइड एफेक्ट की जाच का ध्यन भी किया जा रहा है इसके बाद वैक्सीन को चीनी दवा नियामक और अमेरिका खाथ एवम औरशदी प्रशासन यानी FDA को भीजा जाएगा फिर वैक्सीन को मानिता के लिए विश्विश्वास्त संगटन उल्योचो की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा इसके बाद वैक्सीन को करोना प्रहोईद देशों में भी भेजा जा सकता है मीडिया रिपोर्ट्स का कहना है कि तीन हफ़ते पहले जापान इटली और अन्य देशों से करोना वाइरस के नमूनों की पांच चिप्मेंट इसराइल में पहुँचाई थी जिसके बाद इंसिट्यूट फोर बायलोजिकल रिसर्च के लिए लाया गया यहां विग्यानिकों नमूनों पर अद्धियन कर वैक्सीन की तैयारी की अगर आपको जानकारे अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें